ये वीडियो कोई हैकिंग वीडियो नहीं है, ये सिर्फ एडुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया गया है और इसे देख के कोई भी गलत इस्तेमाल ना करे। और आपको दिखाऊंगा एक email id हैकर के पास मिल जाए तो क्या कर सकता है उस हैकर ने। फुल एक्सेस कर सकता है और आपका storage के अंदर भी आ सकता है। उसके बाद आपका कोई बैंक डिटेल्स हो या फिर कोई किसी का password सेव हो जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर बैंक का, तो वो भी देख सकता है। उसके बाद आपका ट्रैवल करते वक्त कोई भी फोटो आपने क्लिक किए हो तो वो भी देख सकता है, जो आपको भी मालूम नहीं होगा कि ट्रैवल करते वक्त कौन सा लोकेशन पे आपने फोटो क्लिक किए हो, तो वो भी आपको इस वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा। तो आगे जाके और बहुत कुछ आपको दिखाऊंगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए। और इस चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे सेट कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम गवाए। तो सबसे पहले आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है अपना फ़ोन में और उसके बाद उसी ईमेल को यहाँ पे लॉगिन करना है जो ईमेल का आप एक्सेस देखना चाहते हो। तो यहाँ से मैं जो ईमेल का एक्सेस देखना चाहता हूँ उसी ईमेल यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, जो मेरा एक फ्रेंड का ईमेल है। तो लॉगिन करने के बाद यहाँ से बैक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है माई डिवाइस, यहाँ पे आपको सर्च करना है, आप देख सकते हो स्पेलिंग। तो उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा गूगल का वेबसाइट जो फर्स्ट पे आएगा फाइंड माई डिवाइस, और इसी एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से मैं वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ से ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यह से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन मैं वेबसाइट से दिखाऊंगा। तो यह से आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है सबसे ऊपर, और उसके बाद यहाँ से डेस्कटॉप साइट आपको ऑन कर लेना है। तो उसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो उसके बाद यहाँ से आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैं जूम करके दिखाता हूँ कौन सा फ़ोन में अभी लॉगिन है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इन्फिनिक्स हॉट प्ले इसी फ़ोन के अंदर अभी लॉगिन है। और यहाँ पे आप देख सकते हो प्ले साउंड, तो इसके ऊपर आप क्लिक करके फाइव मिनट तक नॉन स्टॉप साउंड प्ले कर सकते हो उसी फ़ोन के अंदर जो इन्फिनिक्स हॉट प्ले है उसी फ़ोन के अंदर। तो उसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हो सेटअप सिक्योर एंड इरेज, इसके अंदर आप क्लिक करके उसी फ़ोन को आप इरेज कर सकते हो, यानी कि आप फॉर्मेट कर सकते हो और आप उसी फ़ोन को लॉक भी कर सकते हो। इसके अंदर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और उसके बाद वाइट वाला एक फ़ोन आपको देखने को मिलेगा वही ब्लैक फ़ोन के बाजू में। तो इसके अंदर जैसा आप क्लिक करोगे तो ये आपका फ़ोन दिखाएगा यहाँ पे जो फ़ोन के अंदर आप एक्सेस लेना चाहते हो। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो प्ले साउंड, तो यहाँ से मैं आपको प्ले करके आपको सुनाऊंगा साउंड। तो चलिए इसको प्ले कर देते हैं फाइव मिनट तक नॉन स्टॉप। जैसे कि साउंड आपने सुना, इसी तरह के उसी फ़ोन के अंदर नॉन स्टॉप फाइव मिनट तक आप साउंड प्ले कर सकते हो। और यहाँ पे सिक्योरिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसके अंदर क्लिक करके आपके हाथ में जो डिवाइस है उसी फ़ोन को आप यहाँ से सिक्योर कर सकते हो, यानी कि लॉक कर सकते हो।
तो चलिए ये सब जान के कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पे जितना भी ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे दो तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से सिर्फ आपके हाथ में जो फ़ोन है उसी फ़ोन के अंदर यहाँ पे सिर्फ इफेक्ट आएगा। तो यहाँ से इरेज होगा डाटा और यहाँ से आप लॉक कर सकते हो, फॉर्मेट कर सकते हो आपके हाथ में जो फ़ोन है। तो इससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ से आपको क्या करना है अभी, तो यहाँ से आपको राइट साइड में आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हो राइट साइड में जो आपका मैप का ये साइड में। तो उसके बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, एक सेटिंग्स और एक फ्रेम और एक लोगो। तो आपको यहाँ से क्लिक कर देना है जो नाइन वाला फ्रेम है, नाइन डॉट का, इसके ऊपर। तो उसके बाद जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको जीमेल अकाउंट उसका दिखाऊंगा, gmail id में कितना मैसेज है तो वो भी आप देख सकते हो, लाइव लोकेशन भी ट्रैक कर सकते हो। तो यहाँ से gmail id के ऊपर जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हो जितना भी उसका मेल आया है सब कुछ यहाँ पे शो हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हो जीमेल अकाउंट भी यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ से मैं बैक कर देता हूँ एक बार। तो और भी चीज़ आपको दिखाऊंगा यहाँ से बैक करने के बाद। तो जैसे आप मैप के ऊपर ऐसे क्लिक करोगे तो उसका लाइव लोकेशन देख पाओगे। तो यहाँ से आपको गूगल ड्राइव आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे गूगल ड्राइव के ऊपर मैं क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे क्रोम सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उसका जो गूगल ड्राइव के अंदर जो कुछ भी है यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ से उसका गूगल ड्राइव भी आप चेक कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ से फिर से मैं बैक कर देता हूँ। तो यहाँ से आपको और भी बहुत चीज़ आपको देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ से अकाउंट भी यहाँ सब चेक कर सकते हो, गूगल एडसेंस भी आप चेक कर सकते हो। तो उसके बाद आपको यहाँ पे फ्रेम भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको दिखाऊंगा उसका storage. तो आपको फ़ोटो के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे तो थोड़ा आपका टाइम लगेगा। तो उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उसका जो गैलरी है यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ से आपको थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे सब कुछ आपको दिखाऊंगा थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करने के बाद। तो थोड़ा नीचे आपको आना होगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेटिंग्स और हेल्पिंग, उसके नीचे आपको आना होगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो storage, इसके ऊपर देख सकते हो फिफ्टीन जी बी यहाँ पे storage है, सेवन जी बी लोड है। तो इसके अंदर आपको क्लिक करके दिखाऊंगा, उसका सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा storage के अंदर। तो यहाँ से थोड़ा नीचे आना होगा और यहाँ पे देख सकते हो लार्ज फोटो एंड वीडियो, इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे सिक्स जी बी यहाँ पे लोडेड है फ़ोटो और वीडियो से। तो ये भी आप देख सकते हो उसी फ़ोन के अंदर जितना भी लोड है सब कुछ यहाँ पे आपको दिखाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारे यहाँ पे वीडियो है और यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे रिकॉर्ड किया है उसने। तो ये सब कुछ आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो कितना वीडियो है और कितना फ़ोटो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से मैं और एक बार बैक कर देता हूँ, तो थ्री लाइन्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। वो थ्री लाइन्स के नहीं, एक बार बैक कर देता हूँ, इसको बैक करना होगा। तो आप एक बार बैक कर दीजिए इसको। और बैक करने के बाद आपको यहाँ से दिखाता हूँ, एक बैक होता नहीं है तो बैक हो गया। तो उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे ब्लरी फ़ोटोस, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो उसका फ़ोटो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे फोर्टी एट एम बी का फ़ोटो ही यहाँ पे देख सकते हो, बहुत सारे फ़ोटो उसका भी यहाँ पे लोडेड है।
तो यहाँ पे बहुत सारे फ़ोटो यहाँ पे लोड है भाई। तो उसके बाद और एक बार आपको बैक करके और भी चीज़ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे स्क्रीन शॉट यहाँ पे देख सकते हो, स्क्रीन शॉट के अंदर ट्वेंटी सेवन एम बी का लोड है। तो ये भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एक email id के वजह से कितना कुछ एक्सेस हो रहा है। अगर आपका भी email id किसी के पास है तो आप जितना जल्दी हो सके password चेंज कर दीजिए और आगे से किसी को email id और password देना मत, नहीं तो आपका भी phone ऐसे एक्सेस करेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। और भी बहुत सारी जानकारी आपको देंगे email id के ऊपर जो नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया तो यहीं पे ख़त्म करता हूँ और उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आया है। और नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे कि कैसे आपका password कैसे आप निकाल सकते हो एक email id से, जितना भी आपका बैंक अकाउंट हो या फिर फेसबुक हो या फिर इंस्टाग्राम, कोई भी password हो कैसे आप एक्सेस कर पाओगे उसका password. और भी बहुत सारे जानकारी जो आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, जो इस वीडियो में इतना कुछ नहीं दे पाया। अभी तो स्टार्ट किया था कैसे आपको इसके अंदर आना है, उसके बाद यही से आपको क्या-क्या करना है नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको सब कुछ जानकारी देंगे। तो उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आया है, आपको हेल्पफुल रहा है तो एक लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे सेट कर देना। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।